Hello friends, welcome to PARTH SHIKSHA. दोस्तों, आज मैं कोई स्पेशल लेक्चर लेके नहीं आया हूँ। आज मैं सिर्फ आप लोगों के लिए ये बताने के लिए आया हूँ कि ये जो है Macro Economics Class 12 का ये पूरा का पूरा बुक जो है वो मैंने प्रिपेयर किया है 3-4 बुक के हेल्प से, ठीक है ना। तो ये आपके लिए जो भी आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से रिलेटेड है, जो भी ज़रूरी है वो सब कुछ इसके अंदर है। और इसका फ्री ऑफ कॉस्ट मेरे PARTH शिक्षा Telegram चैनल पे इसका PDF मिल जाएगा, आप वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। इसमें टोटल पेज जो है वो 102 है, 102 पेज का है। आप लोग इसको डाउनलोड करके आप प्रिंट निकलवा सकते हैं, जो मर्जी कर सकते हैं, और आपके लिए सफिशिएंट है। इसमें नेशनल इनकम से रिलेटेड जो नेशनल इनकम का एक क्वेश्चन जो है 5 से 6 नंबर का जो आता है वो उससे रिलेटेड मैंने 90 से 100 क्वेश्चन इसके अंदर डाले हैं। तो वो 90-100 क्वेश्चन कर लेते हैं, या और भी कोई प्रैक्टिकल प्रॉब्लम जो आते हैं वो सारे के सारे इसके अंदर अवेलेबल है। और ये आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिलेगा। अपने दोस्तों में भी शेयर जरूर करिएगा जिनको इसकी ज़रूरत है। मैं इससे कोई चार्ज नहीं कर रहा हूँ। और नेशनल इनकम का इसका जो फर्स्ट चैप्टर है वो नेशनल इनकम के लिए 16 लेक्चर मेरा इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा। 16 लेक्चर ऑलरेडी मैं कंप्लीट करा चुका हूं। और आप लोग चाहेंगे, आप लोग अगर कमेंट करेंगे कि मैं इसका पूरा कंप्लीट इस बुक का यानी Macro Economics का कंप्लीट डिटेल लेक्चर लेके आऊं तो मैं फिर आगे लेके आऊँगा। अभी फिलहाल नेशनल इनकम का कंप्लीट 16 लेक्चर है, ठीक है। और उसके बाद इसमें मैं बता दूं कि नेशनल इनकम के लिए आपका 3 नंबर से 58 पेज तक के, यानी 102 पेज है, जिसमें से 58 तक के तो आपका नेशनल इनकम है। सोचिए कि पूरा नेशनल इनकम का पूरा डिटेल है और सिर्फ उतना ही है जो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, फालतू की कोई बात नहीं है कि सर और बाकी किताब की तरह पढ़ते रहो पढ़ते रहो, ऐसा कुछ नहीं है। सिर्फ इसमें उतना ही है जो आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से जरूरी है, इतना ही पढ़ना है आपके पूरे में से पूरे एग्जाम में आएंगे। ओके, कमाल है ना। तो बस इतना ही करना है। और बाकी 59 से 102 में बाकी 2 से 8, इसमें टोटल 8 है, 8 टॉपिक मैंने बनाया है। Money and banking, aggregate demand and related concept third chapter है, income determination and multiplier fourth है, फिफ्थ पे excess demand and deficient demand है, सिक्स्थ पे गवर्नमेंट बजट है, सेवन्थ पे आपका फॉरेन एक्सचेंज रेट है, और लास्ट आठवां बैलेंस ऑफ पेमेंट है। तो दोस्तों बस यही बताने के लिए आज ये छोटा सा वीडियो बनाया मैंने। तो मैं उम्मीद करता हूं कि आप लोगों के लिए ये वीडियो हेल्पफुल रहा होगा। Thank you so much.